जिस बात का इंतजार कर रहा था, लोकसभाज चुनाओ जो लोकतंत्र का महाँ पर्व होता है, इस लोकसभाज चुनाओ के दौरान जिस तरह से तीन-तीन बार के प्रचंड वहुमस से चुने हुए मुख्यमंत्री को, लोकसभाज चुनाओ में प्रचार से केंद्र की भारतिय जनता पार्टी की मोदी सरकार ने बंचित किया था, आज सरोच्च नयाले ने इस देश से मुहबबत करने वाले, संबिधान से मुहबबत करने वाले, लोकतंत्र से मुहबबत करने वाले के दिलों में एक उमीद की किरण जगाई है हम पूरे दिल्ली के लोगों की तरफ से, देश के संबंधान प्रेमियों की तरफ से, पूरी पार्टी की तरफ से सरोच्च नयाले का धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्हों ने इस तानासाही के अंधकार युग में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल को अंतरिम बेल दे करके एक उजाले की रोसनी जलाई है आज पूरी दिल्ली ही नहीं पूरा देश खुस है इस बास से प्रफुलित है कि इन विपरीद परिस्थितियों में भी भारत के अंदर हमारे सुतंत्रता संग्राम से नानियों के कुर्बानी के दम पर जो संबिधान मिला लोकतंत्र के जो अलग-अलग अस्तंब बने आज भी इस ताना साही के अंदकार युग में भी अपनी भूमिका को निभाए हैं इसके लिए तहदिल से बहुत-बहुत सुक्रिया ये सत्य की जीत हुई है क्योंकि जिस तरह से बिना किसी सबूत के बिना किसी F.I.R. के जिस तरह से अचानक उठा करके मुख्यमंत्री जी को जेल में डाला गया आज सुप्रिम कोर्ट के अंतरिम बेल मिलने से एक बात साबित हुई है कि आज सत्य की जीत हुई है और लोगों में एक उमीद की किरण बधी है मैं पूरे दिल्ली के लोगों से देश के लोगों से एक ही बात कहना चाहता हूं कि जो इस देश के अंदर हम सबने मिल करके लोगतांत्रिक तरीके से समवैधानिक तरीके से ओट की ताकत से इस देश से तानासाही को खत्म करने का समवैधान को बचाने का लोगतांत्र को ब आहराने से ये और मजबूत होगा पूरा देश मिल करके इस लड़ाई को लड़ेगा और इस देश के अंदर लोकतंत्र को और संविधान को बचा करके इस देश को और मजबूत करेगा तो मैं पुनह सभी लोगों को बधाई भी देना चाहता हूं और खास तोर से सुप्रीम क कोट का फैसला आया है इस फैसले से सिर्फ अर्विंद केजरिवाल जी को अंतरिम जमानत नहीं मिली इस फैसले से सत्य की विजह हुई है इस फैसले से लोगतंत्र की विजह हुई है इस फैसले से देश के समविधान की विजह हुई है हमारे देश के इतिहास में जब-जब समविधान खत्रे में आया है जब जब लोगतंत्र खत्रे में आया है तो हमारे देश में सुपरीम कोट सामने आया है और लोगतंत्र की रق्षा करने पे सुपरीम कोट ने बहुत बढ़ी हुमे काने दाई है आज भी अर्विंद केजरिवाल जी को अंतरिम जमानत दे का, अर्विंद केजरिवाल जी को चुनाव में प्रचार में आने के लिए जमानत जो सुप्रीम कोट ने दी है, इस फैसले से लोगतंत्र की रक्षा होगी क्योंकि इस देश में लोगतंत्र हमारे देश का सबसे बड़ा सिधानत है लोगतंत्र में चुनाव फ्री एंड फेर इलेक्षिन्स हमारे सम्मिधान की नीव है कि हर व्यक्ति को बराबरी का अधिकार है चुने का आज इस देश में एक ताना शाही की सरकार है एक सरकार जो विपक्ष को खतम करने की कोशिश कर रही है एक सरकार जो लोगतंत्र को खतम करने की कोशिश कर रही है और एक सरकार जो आज देश के सम्विधान लेकिन इस ताना शाही का अंत होगा और 2024 के ही इस चुनाव में होगा और मैं एक बार भे सुप्रीम कोट का भन्यवाद करना चाहती हूँ सामने आकर लोगतंत्र को बचाने के लिए और मैं इस देश के लोगों से अपील करना चाहती हूँ कि इस देश को अपने लोगतंत्र को और अपने सम्विधान को बचाने के लिए ये आखरी मौका है इसलिए हम सब की जिम्मेदारी है कि हम सब को मिलकर अपनी वोट की ताकत से इस ताना शाही को ख़़ाँ करना है धन्यवाद ये पीम मेले जैसे मामले में जिसमें केंद्र की पूरी सरकार उनकी पूरी आर्टिलरी पूरी मशीनरी एक मुख्यमंत्री को जेल में रखना चाह रही थी और ऐसे मामलों में जहां पर महीनों महीनों बिना सबूतों के लोगों को जेल में रखा गया उनकी इंटरिम बेल चालिस दिन में होना मुझे लगता है कि कोई चमतकार से बड़ा थी कुछ है और ये सुप्रीम कोट के माध्यम से मेरा मानना है उपर वाले का एक इशारा है उपर इश्वर का इशारा है कि जो भारत में चल रहा है उसमें बदलाव आना जरूरी है और मेरा मन कहता है कि ये अपने भक्त अर्विंद के जिवाल जी के लिए बजरंग बली हनुमान जी का आश्रवाद है कि एक चमतकार की तरह आज वो जेल से बाहर आएंगे और मुझे लगता है कि इसका बड़ा मकसद है ये कोई साधारन बात नहीं है ये बहुत अगा साधारन बात है जो हो रही है और एक बड़े मकसद के लिए अर्विंद केजरिवाल जी जेल से बाहर आ रहे हैं और आपको कुछ दिनों के अंदर दिखेगा कि देश के अंदर आप बड़े बदलाव इनकी रिहाई के साथ दिखने लगी बहुत बहुत दन्यवाद है यह जैसा सौरभ भाई ने मुझसे पहले बताया जैसा गोपाल सर ने मुझसे पहले बताया पहुत ही extraordinary circumstances में ये bail grant हुई है, interim bail grant हुई है PMLA जैसे संधीन provisions जहां लगे थे जिसका मकसद ही सिरफ बयानबादी के आधार पर भाजपायों की बयानबादी के आधार पर अर्विन के जरिवाल जी को जेल में डाल के रखना था सथा चुनाव से बहार रखना था Like Aatish ji said before me, ये last मौका है to save democracy and we call upon the citizens, we call upon the media, we call upon all of you to ensure की हम भी इस बात democracy को आप help करें और लगातार देश में इंडिया में दिमोकरसी बही रहे इसका पूरा प्रयाद कि महने कि जाए में आप I कि क जाए में कि रहे चुनरा आप कि मौका है all ними तो आप है